Hello guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, अभी तक मैं फूड एंड न्यूट्रिशन के आपको काफ़ी सारे टॉपिक्स करवा चुकी हूँ। आज मैं आपको स्टार्ट करवा रही हूँ Textile. तो अब हम Textile के टॉपिक्स करेंगे। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं Textile और देखते हैं इसमें क्या आता है। Textile में देखिए परिधान होता है, परिधान से संबंधित इसमें सारी जानकारी दी हुई है। सो, हम पढ़ेंगे इसमें कि जो हम परिधान पहनते हैं, जो भी हम ड्रेसेस पहनते हैं वो बेसिकली कैसे बनती हैं और इसका बेसिक क्या है, सब कुछ हम इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए देखते हैं आपके ये एक प्रोसेस है, रेशा, धागा, कपड़ा और फिर परिसज्जा। सबसे पहले क्या होता है, रेशा होता है। रेशे से क्या बनता है, धागा बनता है, धागे से कपड़ा बनता है, देन उस कपड़े के ऊपर क्या की जाती है, फिनिशिंग की जाती है। सो, हम सबसे पहले रेशे के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे कि रेशा कहाँ से आता है और रेशे में कौन-कौन से गुण होते हैं, ये सब चीज़ें हम पढ़ेंगे वन बाय वन। सो चलिए देखते हैं आगे क्या है इसका। रेशा देखिए क्या है, क्योंकि रेशे रेशे के बारे में पूरी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रेशा जो है एक सबसे जो कपड़ा है उसकी सूक्ष्मतम इकाई है। कोई भी कपड़ा बनता है वो किससे बनता है, धागे से, और धागा किससे बनता है, रेशे से बनता है। सो रेशा जो है सबसे सूक्ष्मतम इकाई यानी कि सबसे बेसिक जो यूनिट मानी जाती है वो क्या होती है, वो होती है रेशा। और देखते हैं रेशा कहाँ से आता है, रेशे की लंबाई कैसी होती है, रेशों की पहचान कैसे होती है। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट आता है आपके इसके अंदर, देखिए हम पढ़ेंगे अब रेशों का वर्गीकरण। रेशों के वर्गीकरण में आपके देखिए फर्स्ट आता है प्राकृतिक रेशे। प्राकृतिक रेशे जो होते हैं वनस्पतिक रेशे, और आपके वनस प्राकृतिक रेशों में आपके आता है वनस्पतिक रेशे, और आपके आ जाता है खनिज रेशे, और आपके आ जाता है प्राणिज रेशे रेशे। तो हम पढ़ेंगे आपके प्राकृतिक रेशों में। प्राकृतिक रेशों में वनस्पति से जो हमें प्राप्त होते हैं, वनस्पति से हमें प्राप्त होता है बीज से, तना से और आपके पत्ते से, यानी कि पौधों के बीज से, उसमें तने से और उसके पत्तों से हमें रेशे जो प्राप्त होते हैं वो होते हैं। बीज से आपके मिलता है कपास और कापोक के रेशे हमें प्राप्त होते हैं, और तना, तने से लीनन, जूट, हेम्प, रेमी, सन, मनीला, कोयोर, ये सब हमें प्राप्त होता है तना, जो पौधे का तना होता है उससे। और आपके फिर आता है पत्ता, पत्ते से मिलता है पिन्ना और सीसल। पिन्ना आपके आता है अनानास की पत्तियों से मिलता है, ठीक है।
और आपके सीसल जो होता है वो अगावा की पत्तियों से मिलता है। सो स्टूडेंट्स, पौधे के कितने पार्ट हैं? बीज है, तना है, पत्ता है। इन तीनों से ही हमें क्या प्राप्त होता है? रेशा प्राप्त होता है और अलग-अलग प्रकार के हमें इसमें से रेशे प्राप्त होते हैं। आप ध्यान रखिएगा, बीज से कपास का पोक, तने से लीनन, जूट, हेम, प्रेमी, सन, मनीला और कोयोर, और पत्ते से पीना, सीसल। तो ये ध्यान रखिएगा, आ, क्योंकि ये पेपर में पूछ भी लिया जाता है कि अगर प्राकृतिक रेशे हैं, वनस्पतिक जो है उसमें बीज से कौन-कौन से रेशे प्राप्त होते हैं, तने से कौन से प्राप्त होते हैं, पत्ते से कौन से प्राप्त होते हैं, तो ये हमें नाम ध्यान रखने हैं। ओके, नाउ हम पढ़ते हैं प्राणिज रेशे। प्राणिज रेशों के अंदर आपके आ जाता है ऊन और रे, रेशम। ठीक है, प्राणिज रेशों में ऊन हमें कहाँ से प्राप्त होता है? वूल जो होता है हम विंटर्स में यूज़ करते हैं, वो प्राप्त होता है भेड़ से के बालों से, खरगोश के बालों से, ऊंट के बालों से। तो ये अलग-अलग जाति की जो भेड़ है, खरगोश है, ऊंट है, अलग-अलग जगह पर पाई जाती है। हम इनके बारे में डिटेल में हम पढ़ेंगे आगे। फिलहाल हम आज जो है हम इसका बेसिक जो है वो जान रहे हैं कि रेशा क्या है, रेशे का वर्गीकरण क्या है, रेशा कहाँ से मिलता है, किन किन जगह से, किस किस चीज़ से हमें रेशा प्राप्त होता है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हम आज जान रहे हैं। एक बेसिक जो स्ट्रक्चर है इसका वो हम जान रहे हैं। सो प्राणिज रेशों में ऊन और रेशम आ जाता है, और ऊन भेड़, खरगोश, ऊंट से मिलता है, रेशम रेशम के कीट से मिलता है जिसको सिल्क बोलते हैं। ठीक है, रेशम को क्या बोलते हैं? सिल्क। ऊन को बोलते हैं वूल। तो ये हमें रेशम के कीट से प्राप्त होता है, इसलिए प्राणीज है, और ऊन जो प्राणियों से प्राप्त हो रहा है हमें, तो इसको इसीलिए बोला जाता है प्राणीज रेशे। जो प्राणियों से प्राप्त होते हैं, जो वनस्पति से प्राप्त होता है हमें, वो होते हैं वनस्पतिक रेशे। ठीक है, ध्यान रखिएगा। ओके, नाउ आपके आता है खनिज रेशे। खनिज रेशे कौन से होते हैं? जो हमें खनिज से मिलते हैं, जैसे सोना चांदी। सोना चांदी तो धात्विक रेशों में आ जाता है, एस्बेस्टस जो है वो अधात्विक रेशों में आ जाता है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, हमारा आता है कृत्रिम रेशे। ये आपके जो प्राकृतिक रेशे थे वो आपके कंप्लीट हो गए हैं, जिसके अंदर आपके प्राकृतिक रेशों में वनस्पतिक और प्राणिज रेशे आते हैं और खनिज रेशे आते हैं। कृत्रिम रेशों में देखिए आपके कृत्रिम रेशों में आपके आ जाता है मानवकृत रेशे, ठीक है, और रासायनिक रेशे। मानवकृत रेशों में रेयोन आता है। रेयोन को बनाने की तीन विधियां होती हैं, नाइट्रोसेल्यूलोज विधि, विस्कस रेयोन और आपके क्यूप्रामोनियम। लेकिन जो ज़्यादा आजकल चलन में है वो है आपके विस्कस रेयोन। इनका प्रोसेसिंग थोड़ा लंबा था, हार्ड था, इसीलिए ये जो है वो आजकल यूज़ नहीं होता। सो मैन मेड फाइबर्स में कौन सा आ जाता है? वो आ जाता है आपके रेयोन, ठीक है। और कृत्रिम रेशों के अंदर ही आपके आता है रासायनिक रेशे। रासायनिक रेशों के अंदर आप नाम देखिएगा, आपके आ जाता है इसमें Dacron, nylon, Dacron, Arlon, Cresolene, Zefron, fibre glass और टेरिलीन, डरवन, ये सब चीज़ें आपके इसके अंदर glass, fibre glass, terylene, polyester. देखिए टेरिलीन जो है उसी को क्या बोला जाता है, आपके पॉलिस्टर भी बोला जाता है। सो कंफ्यूज नहीं हो जाएगा, होइएगा, टेरिलीन ही पॉलिस्टर होता है, पॉलिस्टर ही क्या होता है, टेरिलीन होता है। डरवन, सारन, डायनिल, वेलर, ये नाम आप ध्यान रख लीजिएगा। समटाइम्स कई बार ऐसे नाम आ जाते हैं जो कि हमें, हमने सुना भी नहीं होता, पढ़ा भी नहीं होता। सो आप ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें आपके उसमें आ रही हैं रासायनिक रेशों में। उसके अलावा आपके थर्ड आ जाता है विशिष्ट रेशे। ये सब जो है रसायनों से बनते हैं, इसलिए इनको बना बोला जाता है रासायनिक रेशे। विशिष्ट रेशों के अंदर आ जाता है आपके परावर्तित रेशे, मिश्रित रेशे, ठीक है। एस परावर्तित रेशे और मिश्रित रेशे, ये आप ध्यान रखिएगा। और हो गए हैं, हम देखते हैं आगे रेशे जो होते हैं लंबाई के आधार पर रेशों को मापन होता है, उनको मेज़र किया जाता है। तो लंबाई के आधार पर रेशे दो प्रकार के होते हैं, स्टेपल रेशे और फिलामेंट रेशे। स्टेपल रेशे देखिए वो होते हैं जो तंतु छोटे होते हैं, जो तंतु छोटे होते हैं वो होते हैं आपके, उनको बोला जाता है स्टेपल रेशे या स्टेपल तंतु। उन जो छोटे तंतु होते हैं उनको किस में मापन किया जाता है, उनको किसमें मेजर किया जाता है, सेंटीमीटर में और आपके इंचेस में, ठीक है। छोटे रेशों को सेंटीमीटर और इंचेस में। और ये सभी प्राकृतिक तंतु जो होते हैं, सिर्फ एक रेशम को छोड़कर सभी प्राकृतिक तंतु जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, स्टेपल रेशे होते हैं, जिसमें आपके कपास आ जाता है, लीनन आ जाता है और आपके ऊन आ जाता है, ठीक है। कपास, लीनन और ऊन आपके स्टेपल रेशों में आ जाता है, लेकिन सिर्फ एक जो रेशम का रेशा है इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा होती है, सो ये स्टेपल रेशों में नहीं आता, चाहे ये प्राकृतिक रेशा है। सभी प्राकृतिक तंतु मैंने लिखा, लेकिन आपको ये भी बताया है कि रेशम को छोड़कर, रेशम प्राकृतिक तंतु है लेकिन वो स्टेपल रेशों के अंदर नहीं आता, ठीक है। कपास, लिनन, ऊन, ये सभी जो है स्टेपल रेशे होते हैं, इनके रेशे बहुत छोटे होते हैं, सेंटीमीटर और इंचेस में इनको नापा जाता है स्टेपल रेशों को। उसके अलावा आपके देखिए फिलामेंट, फिलामेंट होता है लंबे रेशे, लंबे रेशे, लंबे तंतु जो होते हैं उनको किसमें मेज़र किया जाता है, गज में या फिर मीटर में, इनको गज में या फिर मीटर में मापा जाता है। और रेशम व सभी मानव निर्मित जो तंतु होते हैं, रेशम मैंने आपको बताया प्राकृतिक रेशा है, लेकिन इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए ये फिलामेंट में आता है। और सभी मानव निर्मित तंतु जो भी मैन मेड फाइबर्स हैं सभी के सभी इसके अंदर आते हैं फिलामेंट में, क्योंकि मैन मेड जो fibre होते हैं उनकी लंबाई कितनी रखनी है, उनकी मोटाई कितनी रखनी है, ये सब चीज़ें जो है वो खुद पर डिपेंड करती हैं कि उनकी लंबाई कितनी होनी चाहिए, मोटाई कितनी होनी चाहिए, उनका व्यास कितना होना चाहिए। सो ये सब चीज़ें मैन मेड fibre में खुद पर डिपेंड करता है, इसीलिए ये सब रेशे जो है वो फिलामेंट रेशे में आ जाते हैं, ठीक है। सो ये आपके था इसमें रेशे, स्टेपल रेशे, फिलामेंट रेशे। उसके अलावा स्टूडेंट्स जो आपके रेशे होते हैं, रेशों को जो उनका परीक्षण जो किया जाता है, रेशों का परीक्षण मैंने इसमें लिखा नहीं बट आपको बता रही हूँ। रेशों का जो परीक्षण होता है उसमें दो तरह के परीक्षण होते हैं, एक होता है दृश्य परीक्षण, ठीक है, दूसरा आपके आ जाता है इसमें दहन परीक्षण, मीन्स कि देखकर, और दूसरा दहन में आ जाता है आपके जलाकर। तो हम ये सब भी पढ़ेंगे इसके अंदर। तो रेशे, रेशों का वर्गीकरण, रेशे कहाँ से मिलते हैं, प्राकृतिक रेशे, मैन मेड fibre, विशिष्ट रेशे, और उसके अलावा हमने देखा कि रेशों की लंबाई कैसी होती है और लंबाई के आधार पर रेशों का वर्गीकरण, और उसके अलावा रेशों का परीक्षण कैसे होता है। सो आज हमने रेशे के बारे में जानकारी ली है, और रेशा जो है वो कौन सा रेशा, कल हम पढ़ेंगे कपास का रेशा, हमने, मैंने आपको प्राकृतिक रेशों में बताया। सो हम वन बाय वन रेशों के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। सो ये एक बेसिक जानकारी थी जो हमें Textile में स्टार्ट करनी थी और ज़रूरी भी था ये जानना, क्योंकि इसके आधार पर हम आगे चलते जाएंगे। सो मेरी वीडियो देखने के लिए thank you so much. मेरे साथ बने रहिए एंड सपोर्ट करते रहिए। मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you so much. Bye guys, God bless you all.